Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का एनालिसिस फॉर टुमारो। तो let's start with the weekly chart. तो वीकली चार्ट पे आप देखोगे कि निफ्टी ट्रेड कर रहा है लगभग डेढ़ परसेंट गेन के साथ। लास्ट वीक हमने हाफ अ परसेंट के गेन देखे थे, इस हफ्ते हम जो है तो डेढ़ परसेंट गेन के साथ ट्रेड कर रहे हैं। और यहाँ निफ्टी जो है तो रेजिस्टेंस के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और जैसे मैंने कहा था कि ऊपर के लेवल पे यहाँ सप्लाई आपको देखने को मिलेगा, तो वो ऑलरेडी देख चुके हैं। निफ्टी जो है तो आज लगभग पचहत्तर पॉइंट लॉस के साथ बंद हुआ है सोलह हज़ार पाँच सौ सत्तर पे। यहाँ ऑन वीकली चार्ट जो है तो हम पचास वीक एवरेज के अराउंड ट्रेड कर रहे हैं। और यहाँ मुझे लगता है कि मार्केट में एक अच्छा खासा सप्लाई आ सकता है। और यहाँ जो है तो हम फिर से निचले लेवल पे जाने के लिए तैयार है। तो यहाँ मेरा सेल ऑन राइज भी रहेगा, सात सौ आठ सौ पे अच्छे खासे रेजिस्टेंस है निफ्टी के लिए। और नीचे जो है तो सोलह दो सौ एक सपोर्ट जोन है, अगर वो टूटता है तो हम फिर से जो है तो फ्रेश लो की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ करंटली आपको वॉच करना है ऊपर की तरफ सोलह सात सौ आठ सौ के लेवल, वो सेलिंग लेवल रहेंगे। और यहाँ जो है तो सोलह दो सौ का जो लेवल है वो सपोर्ट रहेगा, अगर वो टूटता है तो हम फिर से ब्रेकडाउन देखेंगे। और यहाँ हमारी जो स्ट्रेटजी है वो वर्कआउट हुई है। यहाँ जो हमने आपको सजेस्ट किया था कि सोलह सात सौ आठ सौ पे हम शॉर्ट करेंगे, तो हमने हाई देखा था लगभग सोलह सात सौ के अराउंड, और वहीं से हम जो है तो वापस घूमे हैं। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देखोगे तो हमने टेस्ट किया है फिफ्टी डेज और टू हंड्रेड डेज का जो एवरेज है उसके अराउंड टेस्ट किया है। और मुझे लगता है कि यहाँ से हम जो है तो फिर से मार्केट में एक अच्छा खासा सप्लाई आते हुए देखेंगे। और नीचे जो है तो मार्केट फिर से सोलह तीन सौ से लेकर सोलह दो सौ के टारगेट दिखा सकता है। अगर सोलह दो सौ के नीचे जाता है तो हम पंद्रह आठ सौ और पंद्रह छः सौ के लेवल की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ मेरा जो व्यू रहेगा वो सेल ऑन राइज रहेगा। हमको निफ्टी बेचना है सात सौ आठ सौ के अराउंड, स्टॉप लॉस आठ सौ के ऊपर रहेगा, टारगेट रहेंगे सोलह तीन सौ सोलह दो सौ के। अभी आ, आप देखोगे कि आवरली चार्ट पे निफ्टी ने ऑलरेडी इस वीक के सभी टारगेट अचीव कर चुका है और यहाँ अभी तक इसने पिवट टच नहीं किया, तो मुझे लगता है कि हम पिवट की तरफ अभी रिट्रेस होंगे। यहाँ निफ्टी ओवरबॉट लग रहा है, नीचे सोलह तीन सौ तीस और सोलह दो सौ ये मेरे टारगेट रहेंगे। हम निफ्टी को सेल ऑन राइज रखेंगे, सोलह सात सौ सात सौ पचास के अराउंड बेचना है, आठ सौ के ऊपर स्टॉप लॉस, सोलह तीन सौ तीस, उसके बाद में सोलह दो सौ, ये मेरे टारगेट रहेंगे। ऑप्शन ट्रेडर जो है तो सोलह आठ सौ का जो पुट ऑप्शन है उस पर आपको फोकस करना है, वो उस पर फोकस करना है। और आपका जो टारगेट रहेंगे उसमें उसको उसमें आपको लगभग टू एक्स गेन देखने को मिल सकते हैं अगर निफ्टी जो है तो सोलह दो सौ पे जाता है तो। तो यहाँ अच्छा खासा एक करेक्टिव पैटर्न बन रहा है मार्केट में और उसका जो है तो मुझे लगता है कि निफ्टी एज एक्सपेक्टेड हमारे जो बेयरिश टारगेट है वो अचीव करके ही रुकेगा। अगर सोलह दो सौ के नीचे जाता है तो उसके बाद में आपको शार्प सेलिंग भी देखने को मिल सकती है मार्केट में, जो पंद्रह आठ सौ और पंद्रह छः सौ की तरफ मार्केट को लेकर जा सकती है। तो I hope so कि जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको लाइव मार्केट में मेरे साथ ट्रेड करना है तो मेरी प्रीमियम सर्विस ज्वाइन कर सकते हो, उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.